वर्ष 2022 में पुर्वत्तर रेलवे ही नहीं संपूर भारती रेल के लिए चुनोती पूर एवं उपलब्धियों से भरा रहा है इस रेलवे पर सुरच्छा रिकार्ड भी बहतर रहा है यह उपलब्धियां सभी के समर्पित एवं उत्क्रिष्ट कार संपता से संभव हुआ है यह जानकारी देते हुए पुर्वत्तर रेलवे के सीप्यारो पंकच कुमार सिंग ने बताया कि वर्ष 2022 में पुर्वत्तर रेलवे पर लगभग 90 परतिशत रूट का विद्धुति करण हो चुका है परसंडी, विश्वा, सरयया, ज्यानपूर रोड, हडिया खास, रामनातपूर, डोभी, मुफ्तिगंज, फिपना, करीमुदीनपूर, यूसुफपूर, गादिपूर सिटी, एवं फिपना, रसड़ा, रेल, खंडो, सहित, कूल 189 ट्रेक, किलोमीटर, दोहरी करण, एवं मेलानी, सवारी गाड़ी, कानपूर, सेंटरल के मद, दो जोड़ी, मेमुगाडियों का संचालन, गोमती नगर, दूतिए, एवं, परवेह दुआर, एवं, टर्मिनल, सुईधाओं का शुबारम किया गया है, पुरवत्तर रेलवे के छे स्टेशनों, गोरपूर, छपरा, गोंडा, गोमती नगर, लखनव, एवं, काड़ गोदाम, इस्टेशनों के पूर विकास की कारवाई शुरू हो चुकी है, उन्होंने कहा कि पुरवत्तर रेलवे पर रेल पत के सुधीकर, सिग्नल संबंदित कार, पूर होने तथा रनिंग करमचारियों के नियमित काउंस सिलिंग से रच्छा सुध्रिड हुई है, इस्टेशनों पर उन्नत यात्री सुधाएं उपलब्त कराई गई है, रेल परिसर तथा कार्याले को सुरच्छित रखने के लिए मिशन जीरो इसक्रैप के तहट, रेलवे बोर्ड द्वारा इसक्रैप बिकरी निर्धारित वार हो सकी है, उन्होंने कहा कि अगले नए वर्ष में पुर्वत्तर रेलवे द्वारा चल लही सभी परियोजनाओं को समय से पूरा कर, पुर्वत्तर रेलवे को एक नई उचाई परदान किया जाएगा, तथा सरच्छी, सुरच्छी, सुखत, बेहतर, सुधायुक्त, याताय ने तथा रेल परिसर को स्वच रखने में बहुमूल योगदान रेलवे देगी, इस समन्द में गोरकपूर नियूज से बात करते हुए, पुर्वत्तर रेलवे की सीप्यारो पंकच कुमार सिंग ने कहा, 2022 पुर्वत्तर रेलवे के लिए उपलब्धियों से भरा रहा, पुर्वत्तर रेलवे पर हम लोगों ने इंफ्राइस्ट्रक्चर के विश्तार और विकास पे काफी कारे किया, इस पूरे कलेंडर वर्स में हाइस्ट यवर, यानि कि सबसे जादा, 189 किलोमेटर डबलिंग करी हम लोगों ने, जो हमारी लाइन ने थी उनका इलेक्टिफिकेशन किया, काफी हद तक इलेक्टिफिकेशन हो चुका है, अभी तक की बात करें, तो 90% के आराउंड इलेक्टिफिकेशन पुर्वत्तर रेलवे में हो चुका है, साथ ही साथ, अगर यातरी सुगधा में बात करें तो लिब्ट्स और एसकेलेटर्स लगाए गए दिवरिया में हमने लगाए बनारस रेलवे स्टेशन पर लगाया और यातरी सुद्दा के अंतरगत हम लोगों ने टेनों के जो कोच हैं उनका बदलाओ किया ज्यादा तर टेन हैं हमारी अभी अलजबी कोच से चल र लात हुआ सोलर अनर्जी में भी हम लोगों ने कारे किया वहां भी हम लोगों ने वोड़ जा की बचट करी एचोजी से टेने चला कर वहां डीजल की बचट करी तो एक ग्रेन रेल्वेज बनने की तरफ हम लोगा अगरसर हैं अगर स्टाप की बात की जाए तो हर्मस के अगरसर हैं जो डॉक्तर का कंसिल्टेशन है वह डिज्टल प्लेटफॉर्म पर लाया गया वहां पर क्यूवार कोड भी लगाया गया जिसके माध्यम से लोग सकान करके डिरेक्ली नमबर लगा सकते हैं अलग से रिज्टेशन करने की आउश्यक्ता नहीं है साथ ही साथ ज इस प्रकार से जनरल अगर सेक्टर में देखें तो गोरपूर के लिए हम लोगोंने पुरबुत्तर रेलवेट क्वाटर में सभी सुगधाओं से युखत ऑडिटोरियम बनाया स्पोर्स के सेक्टर में भी हम लोगोंने काफी कार्य किया कई धेड़ सारे स्पोर्स के लोरेल्स मेडल्स हमारे पास आए इस वर्स हमारे एक क्रिकट खिलाडी जो इंडिया यह टीम में सिलेक्ट हुआ था पिछली बार अभी IPO में भी SLEKT हो गयає प्रो कबड़ी में हमारे पांच खिलाड़ी खेल रहा है, खेले अभी जैस्ट उनकी परफॉमेंस काफी अच्छी रही, फिर इंटरनेशनल गेम्स में भी हमारे जो रेसलिंग के लोग थे, उन्होंने पार्टिसिपेट किया, कॉमन वेल्थ गेम्स में हमारी पुर्वत्तर कि एक लड़की ने सिल्वर मिडल पराप्त किया, तो इस प्रकार से एक लंबी लिस्ट है अचिपमेंट्स कि अगर हम गिनाने बैठें, तो सभी को तो गिना पाने संभव नहीं है, लेकिन बहुत धेर सारे उपलब्धियारे, पुर्वत्तर रेल्वे के लिए, संग प्लस में भी जो कार हम लोग ने आगे बढ़ाया है, उसको पूरा करेंगे, जैसे कि जो लूप लाइन हमारी है गोरवपूर से गुंडा जाती है, उसमें कुछ पार्ट का इलेक्रिफिकेशन रहे गया है, वो इलेक्रिफिकेशन हम लोग पूरा करेंगे, जिसके बास से डीजल एंजन एक हिस्टी बन जाया है, क्योंकि अभी लूप लाइन में जाने के लिए डीजल एंजन चलता है तो उसके आउशकता नहीं रहेगी, प्लस जो हमारी तीसरी लाइन का कारे चल रहा है, उस कारे को हम लोग लक्षित किये हुए है कि उसको पूर्ण करेंगे, जो गोरवपुर केंट और नकहर रेलवे स्टेशन को सैटेलाइट स्टेशन के तौर पर डवलोप करने का कारे है, उस कारे को पूरा करने का लक्षिन और धारित किया गया है, इसके लिए एक स्विमिपूल हम लोग बना रहे हैं, वो नए वर्स में एक जो गोरवपुर व स्टेशन करा है, वो कारे भी इस नव वर्स में पूर्ड होगा, तो नए साल के लिए हमारे भी सारे टागेट्स भी हैं, जिन पर हम अच्छा कारे करेंगे, और भी सारे उपलब्धियां पूर्बोतर रेल पर अगले साल में भी सभी रेलकर्मियों के समर्पण और करतावन से पूर्ड करेगा, यात्रियों के सुद्धा के लिए हम लोग स्टेशन का कार शुरू कर रहे हैं, जो प्रमोक स्टेशन हैं, उनको अमरित स्टेशन के तोर पे भी हम लोग चिन्नित कर रहे हैं, इस बार भी लोकल प्रोड़क्ट की मार्केटिंग करने के लिए, स्टेशनों पर, तो इन चीजों को आगे लेकर जाना है, और यात्रिय सुद्धा हमारे लिए एक प्राइम कंसर्ण है, और उसको लेकर रेलवे लगातार, यात्रियों सुद्धा और संग्रक्षा, यह रेलवे की टॉप प्राइटीज रही हैं, और यह इस साल में भी रहे जहां पर जो लोग आएं, जो यात्रिया हैं, उनको सभी प्राइम की सुद्धा हैं मिलें, जो सेकेंड एंट्री हो और में एंट्री हो आपस में कनेक्टेड हो, इसका एक नए डिजाइन, नए वर्स में लेकर हम लोग आएंगे, और शीगरी इस पर कारे भी शुरू होग कुछी स्टेशनों पर हमारे यहां इस पर कारे अल्रेडी चल रहा है, जैसे गोंती नगर स्टेशन और लहनों स्टेशन पर